हेलो दोस्तों कैसे हो आप सब आसा करते हैं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आप लोग को स्वागत है आप लोग का स्वागत है लिस्चल ब्लॉग सीजी में तो मैं ये बगान से तोड़ कर लाई थी चोटा-चोटा कले रहा है और उसका पत्ती है दोस्तों और ये अमरूद है तो मैं आज बनाने वाले हूं बना रही हूं एह देखे ने चावल का टेस्टी डोसा रोटी जो की खाने में बहुत ज्यादा टेस्टी रहता है बहुत ही ज्यादा टेस्टी हमगों इंतिजार करते रहते हैं कि कप द्धान पके उसका उसके चाहल का आता तो यहां पर एक बनाल ही देख लीजिस का बेटर कुछ इस तरह से बनाना है बिल्कुल डोसे की तरह और डोसा कोली जारे तो पशल लगता हुए बहुत ज्यादा यह बहुत तोश्टी है इसके बनाना पर दोश्टी जारे तोश्टी है बिल्कुल डोसे की तरह बनाना पर से बनाना पर से बात जाता है अगर वीडियो पसंद आये तो लाइक से और सब्सक्राइब जरूब करें अगर बन जाता है बन तो ऐसे बन ही किया है लेकिन फिर उसको एक बार और हल्का से उधर राक्षा एक तरफ पहता देते हैं इसके थड़ा गोल्डन पलर हो दया और यह लीचे का इसके वह बोल्डन में आ गया है वैसे इसके भी तो बादन करने तो यह बहुत ही ज्यादा टेस्ट फूल क्रंची भी बनता है हो आप तो भी बनता है आप जीश टाइब से खाना चाहाओ और यह देखे मेरा दोठो बनक है रेडी हो गया है 36 गतर फेमा हम लोग इसको चीला रोटी बोलते हैं और इधर में टमाटर का भरता बनाई थी टमाटर का भरता बनाई थी इस को मतलब सिल लोड़े में सील बट्टे में पिसने से भी और भी जादा टेस्ट आता है मैं खाने के लिए निकाल रोटी हूं कि देखके मैं दो रोटी खा लूंगी दोठो डोशा चाल आटे का डोशा रोटी 36 गों का फेमास चीला रोटी बोलते हैं जो खाने में बहुत ज्यादा पैस्टी किसी के मूं में भी पानी आ जाएगा देख करके आण पको कर दो ज्याद्डा अच्छा लग रहे हैं मेरा फेवरेटец है चावा लाते का ही रोटी में खाती हूं क्योंकि के आते करों तो नहीं लगता है मेरे कुछ suitable नहीं है इसलिए मैं चाव लाटे कहीं रोटी खाती हुए जाव पुराना चाव का आता उतना टेस्ट नहीं आता है जितना कि यह उसे बहुत ही ज्यादा अच्छा लगता है तो फिर मिलती हूं नेक्स्ट वीडियो में तो लिए बाए